हेलो गाइस, मैं हूं Aniket Aggarwal, welcome to Unacademy. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं UPSC का Exam Pattern क्या है और सिलेबस क्या है। सो, एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग अभी प्लान कर रहे हैं कि हम UPSC एग्ज़ाम देना चाहते हैं फ्यूचर में। सो, यंगस्टर्स जितने भी हैं जो लोग सोच रहे हैं इस एग्ज़ाम के बारे में, उन लोगों के लिए बहुत ही आई ओपनिंग सेशन होने वाला है। और साथ ही मैं ये भी बताऊंगा अनअकैडमी आपको इस प्रोजेक्ट में कैसे हेल्प कर सकता है। तो ये जो हमारा UPSC का एग्ज़ाम है बेसिकली तीन स्टेजेस में डिवाइडेड है। थ्री स्टेज प्रोसेस है जिसके थ्रू आप एक गजटेड ऑफिसर बन जाते हो। So gazetted officer is a person जो कि गजट के अंदर जिसका नाम आता है एंड उसको गवर्नमेंट की तरफ से स्टैंप दी जाती है जिससे कि वो किसी भी कागज़ को अटेस्ट कर सकता है that this paper is true. So इसीलिए इंडिया का बहुत प्रेस्टीजियस एग्जाम माना जाता है। तो इसी के बारे में हम देखने वाले हैं। So first stage is called the preliminary stage, जिसके अंदर Prelims का एग्जाम होता है। सेकेंड स्टेज के ऊपर आपका मेंस का रिटन एग्जाम होता है। फर्स्ट स्टेज के अंदर सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यू पेपर है, सेकंड में आपका रिटन पेपर है and then there is a personality test जिसे हम इंटरव्यू भी कहते हैं। सो, अगर मैं प्रिलिमिनरी एग्जाम की बात करूं तो आपके दो एग्जाम होते हैं, दोनों एक ही दिन में कंडक्ट किए जाते हैं और दोनों ही दो दो घंटे के होते हैं। सो, जो Prelims का पेपर नंबर वन होता है, जैसा कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, दो सौ मार्क्स का होता है और टू आवर्स का होता है। इसके अंदर जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं वो होते हैं आपके जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस, जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चंस, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन, यानी कि डे टू डे लाइफ में, देश में, दुनिया में क्या चल रहा है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस। और इसमें लगभग सौ क्वेश्चंस आते हैं और नेगेटिव मार्किंग होती है, यानी कि अगर आपने आंसर का जवाब गलत दिया तो वन थर्ड आपके मार्क्स जो हैं वो काटे जाएंगे। और इसके अंदर जो सिलेबस की अगर मैं बात करूँ तो सिलेबस के अंदर जैसे मैंने आपको बताया करंट अफेयर्स या करंट इवेंट्स जो होते हैं नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के, वो इंक्लूड किए जाते हैं। इसके अलावा आपकी हिस्ट्री हो गई जिसके अंदर आपका art and culture, ancient history, medieval history, modern Indian history, सारे के सारे कंपोनेंट्स होते हैं। Then there is polity, जिसके अंदर आपका पूरा का पूरा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया का कैसे है, कैसे काम करता है, वो सब आ जाता है। Then there is economics, तो बेसिक इकोनॉमिक्स जो है टेंथ ट्वेल्थ लेवल की वो पूछी जाती है। Then there is environment, तो एनवायरनमेंट बायोडाइवर्सिटी में क्या चल रहा है, इंटरनेशनल कन्वेंशंस क्या हैं उससे रिलेटेड, वो सब चीज़ें आ जाती हैं। Then there is science and tech, तो अगेन साइंस एंड टेक के मुकाबले हम क्या कुछ नया कर रहे हैं, हमारे साइंटिस्ट क्या नया कर रहे हैं, स्पेस साइंस के अंदर क्या चल रहा है, तो वो सब चीज़ें भी इसमें कवर हो जाती हैं। Again it is more oriented towards current affairs than static. And lastly art and culture, तो यानी कि हमारे एंशिएंट इंडिया का क्या आर्ट था, क्या कल्चर था, उससे रिलेटेड पेंटिंग टेक्निक्स कौन सी कौन सी होती थी, वो सब चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। पेपर नंबर टू पे आते हैं, तो पेपर नंबर टू की बात करें तो अगेन ये टू हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम होता है और ये भी दो घंटे का ही होता है। And this paper is called C SAT exam. तो इसके अंदर एटी क्वेश्चंस होते हैं, ना कि हंड्रेड, और इसके अंदर भी नेगेटिव मार्किंग।
होती है। बट इसके अंदर आपको रिलीफ ये मिलता है कि this is only a qualifying exam, तो यानी कि आपकी मेरिट इसके बेसिस पे डिसाइड नहीं होती, इसको आपको सिर्फ क्वालिफाई करना होता है एंड then आपके पेपर वन के हिसाब से आपकी मेरिट डिसाइड होती है कि आपका Prelims क्लियर हुआ या नहीं हुआ। इसके अगर हम सिलेबस की बात करें तो इसके अंदर कॉम्प्रिहेंशन यानी कि बेसिकली इंग्लिश वाला आपका जो पार्ट होता है जिसके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स आ गई, वो सब चीज़ें पूछी जाती हैं। इसके अलावा आपके रीजनिंग के क्वेश्चंस होते हैं, लॉजिकल रीजनिंग के, एनालिटिकल एबिलिटी के, डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम्स, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। एंड इसके अलावा थोड़ा सा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथमेटिक्स का पोर्शन, बेसिक मैथमेटिक्स का पोर्शन भी इसमें पूछा जाता है। So it includes general mental ability और बेसिक न्यूमेरेसी। तो जो कैंडिडेट्स प्रिलिमिनरी एग्जाम को पास कर लेते हैं वो अगला एग्जाम देते हैं जो कि मेंस का एग्जाम होता है, और इसके अंदर भी मॉर्निंग इवनिंग करके आपके एग्जाम्स होते रहते हैं। तो एक दिन में आपको दो एग्जाम्स लिखने होते हैं, तो आपकी अच्छी खासी राइटिंग प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप छः घंटे लगातार एक दिन में लिख सकें। तो बेसिकली तीन घंटे के बाद आपको गैप तो मिलता है, पर एक दिन में तो आपको छः घंटे लिखना पड़ेगा। सो मेंस की अगर मैं बात करूँ तो क्वालिफाइंग एग्जाम होते हैं, अगेन उसका मार्क्स जो है वो मेरिट पे नहीं लगते, लेकिन you have to clear those exam. उसके अंदर होता है एक तो इंग्लिश का एग्जाम जो 300 मार्क्स का होता है एंड एनी रीजनल लैंग्वेज। तो जैसे अगर आप लोग hindi स्पीकिंग स्टेट्स में हैं तो आप hindi लेंगे, अगर आप पंजाबी लेना चाहते हैं पंजाबी ले सकते हैं, तमिल लेना चाहते हैं तमिल ले सकते हैं, तो कोई भी एट शेड्यूल की आप लैंग्वेज को ले सकते हैं। Again that exam is also of 300 marks. उसके बाद आपका एस्से का एग्जाम होता है। एस्से के अंदर आपके दो सेक्शंस में बटा होता है exam, section number A and section number B. तो सेक्शन नंबर ए में आपको चार ऑप्शंस दिए जाते हैं जिसमें से आपको किसी एक के ऊपर एस्से अटेम्प्ट करना होता है, and similarly section number B में भी आपको चार ऑप्शंस दिए जाते हैं जिनमें से आपको सिर्फ एक के ऊपर एस्से लिखना होता है। एस्से का टोटल एग्जाम का जो वेटेज है वो ढाई सौ मार्क्स का है और ये बहुत ही स्कोरिंग एग्जाम माना जाता है। उसके बाद आ जाता है आपका जो गेम चेंजर एग्जाम है, या फिर आप कह सकते हो जहाँ से मेरिट डिसाइड होती है, that is the optional exam. तो आपको पता है कि ऑप्शनल की बहुत सारी लिस्ट है जिसके अंदर से आप कोई भी एक सब्जेक्ट अपना ऑप्शनल में ले सकते हैं। ऑप्शनल एग्जाम जो है ढाई सौ मार्क्स का ईच होता है, यानी कि दो पेपर्स होते हैं दोनों ढाई सौ ढाई सौ मार्क्स के। तो पाँच सौ मार्क्स के ऊपर आपकी अगर पकड़ अच्छी है तो आप इसमें तीन सौ से साढ़े तीन सौ मार्क्स भी फेच कर सकते हो, again depending on your subject and depending on the difficulty of the exam in that year. So इसके अंदर पेपर वन और पेपर टू होता है, दोनों का सिलेबस प्री डिफाइंड होता है, तो आपको उतनी ही तैयारी इसमें करनी होती है। एंड अगर आप अपनी चीज़ों को लिंक कर पाओगे करंट अफेयर्स के साथ तो बहुत ही अच्छे आपके मार्क्स आ सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं जीएस के एग्जाम पे। तो अगेन ये सब तो आपके हो गए अदर एग्जाम्स। अब इसके अलावा आपका जनरल स्टडीज़ का भी पेपर होता है और जनरल स्टडीज़ के चार पेपर होते हैं जो कि ढाई सौ नंबर का ईच होता है। तो बेसिकली 250 मार्क्स ईच आपको फोर एग्जाम्स देने होते हैं, तो 1000 मार्क्स के आपके अदर एग्जाम्स होते हैं। तो इसके अंदर आपका general studies one, general studies two, general studies three and general studies four, ये चार पेपर्स होते हैं। तो जनरल स्टडीज़ वन जो है it is mostly history, geography and society. तो इसके अंदर आपको सोसाइटी से रिलेटेड, सोशल इश्यूज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे आ, सारी की सारी जो जैसे तीन बैटल्स ऑफ पानीपत हम मेन पढ़ते हैं हिस्ट्री में, तो वो पानीपत में ही क्यों हुई, तो इस तरह के आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। एंड then geography के आपके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। जी एस टू की अगर हम बात करें तो G S two is more polity oriented. तो इसके अंदर आपको गवर्नेंस पे, पॉलिटी पे, जैसे लेजिस्लेचर है उसकी वर्किंग पे, उन चीज़ों पे क्वेश्चंस आ सकते हैं और साथ ही आपको इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। Suppose India Sri Lanka relations, India Taiwan relations, इस तरीके से आपसे रिलेशंस पूछे जा सकते हैं। जी एस थ्री की अगर हम बात करें तो जी एस थ्री के अंदर आपका साइंस एंड टेक आ जाता है, इकोनॉमी आ जाता है, एनवायरमेंटल चीज़ें आ जाती हैं, एनवायरमेंटल स्टडीज़ के अंदर जो चीज़ें हैं, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड चीज़ें हैं और डिजास्टर मैनेजमेंट से भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इसमें बेसिकली इकोनॉमी जो है वो काफ़ी स्ट्रांग होना चाहिए। जी एस फोर की अगर हम बात करें तो जी एस फोर आपका एथिक्स का पेपर होता है। इसके अंदर आपको केस स्टडीज़ दी जाती हैं। उसके अंदर इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं कि आप इस एरिया के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं and you are facing such kind of problem, तो आप अपना क्या डिसीजन लोगे और उसके क्या रीजंस होंगे। So ethics, integrity and aptitude, this is a very scoring paper again. So इस तरह से हमारे चार जीएस के पेपर्स होते हैं। तो इसके बाद एक कंबाइंड मेरिट लिस्ट आती है। तो जो मेरिट लिस्ट को क्वालिफाई कर लेते हैं they are called for your interview और पर्सनालिटी टेस्ट। तो उसके बाद जो है फाइनल सिलेक्शन होता है। So this was the complete overview of the syllabus of your UPSC exam. And जो भी लोग नया इसको ज्वाइन करना चाहते हैं उनको मैं बता दूं कि अनअकैडमी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है इसकी प्रिपरेशन के अंदर। सो अनअकैडमी के अंदर हमारा एक अनअकैडमी Plus subscription होता है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि आप अपने फेवरेट टीचर से पढ़ सकते हैं और आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस मिलते हैं। सो बेसिकली अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप डाउट क्लियरिंग सेशन के अंदर जाके डेडिकेटेडली अपने टीचर से उस डाउट को क्लैरिफाई कर सकते हो। साथ ही इसके अंदर एक ही सब्सक्रिप्शन होता है और आपको Unlimited एक्सेस मिल जाता है पूरी की पूरी अनअकैडमी की लाइब्रेरी का। सो that means कि अगर आपको कोई और एग्जाम बीच में देना पड़ गया या आप किसी और चीज़ की प्रिपेयर करना चाहते हो तो वो वीडियोस भी आप एक्सेस कर सकते हो, वो नोट्स भी आप एक्सेस कर सकते हो। जो टीचर्स हैं वो लाइव पढ़ाते हैं तो आप रियल टाइम इंटरेक्शन कर सकते हो टीचर्स के साथ। कोई आपको चीज़ नहीं समझ आई, कोई चीज़ आपको रिपीट करवानी है, so you can do all that, वो भी घर बैठे बैठे घर के कंफर्ट से। उसके बाद आपके जो भी डाउट्स होते हैं वो भी आप लाइव क्लास के अंदर पूछ सकते हैं। You will have a chat box inside कि आप चैट बॉक्स के अंदर आप पूछ सकते हैं कोई भी अगर आपको डाउट होगा, एंड टीचर जो है वो आपको वहीं पे डाउट को क्लियर कर देंगे। इसके अलावा अगर हम देखें तो ऑनलाइन बैच का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे अनलिमिटेड स्टूडेंट्स होंगे एक ही बैच के अंदर। So there is a limit to every batch. तो एक बैच के अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं जिससे कि teacher personal P to P interaction, personal person to person interaction कर सकता है, which will help you a lot. और आपको ऐसा ही लगेगा जैसे कि आप किसी ऑफलाइन बैच में बैठ के किसी टीचर से इंटरेक्शन कर रहे हैं। इसके अलावा जितनी भी वीडियोस होती हैं वो आप डाउनलोड कर सकते हो, यानी कि अगर आपका इंटरनेट ना चले या आप किसी ऐसे एरिया में हैं जहाँ पे इंटरनेट की स्पीड बहुत स्लो है तो आप उनको ऑफलाइन डाउनलोड करने के बाद देख सकते हो ताकि आपका कोई भी चीज़ मिस ना हो and you can enjoy it offline also. और इसके अंदर हमारा जो अभी दो साल का पैकेज है उसके ऊपर आपको 75% तक डिस्काउंट मिल जाएगा and you can get additional 10% discount अगर आप कोड यूज़ करते हैं ए एन आई सेवन।
एक बार अगर आप Unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो आपको सभी तरह की वीडियो, सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट, सारे जीएस के सब्जेक्ट, एसेज एंड सारी चीज़ें आपके फिंगर टिप्स पे होंगी, आपके मोबाइल के पास होंगी, आपके पीसी के पास होंगी। So you can access everything easily. अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ चाहते हैं तो आपको मिल जाएगी study time YT Telegram group के ऊपर, एंड आप मुझसे पर्सनली भी कनेक्ट हो सकते हैं इंस्टाग्राम पे using my ID Aniket XT। अगर आपको कोई भी डाउट है Unacademy Plus के सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं and our team will contact you. So I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा एंड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching.